बच्चों, आज हम कक्षा 12 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय 11 विपणन के अंतर्गत उत्पाद पर चर्चा करेंगे। देखिए, गत वीडियो में हमने विपणन मिश्र के बारे में चर्चा की थी। इसके चार तत्व होते हैं, जिनमें से पहला तत्व होता है उत्पाद, प्रोडक्ट। आइए इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। देखिए, उत्पाद क्या होता है, इसे उपभोक्ता क्यों खरीदता है। उत्पादक द्वारा वस्तुओं का निर्माण किया जाता है ताकि उपभोक्ता उसे क्रय करके अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करे, वह अपनी आवश्यकताओं को संतुष्ट करे। इसके लिए उत्पादक द्वारा उत्पादन कार्य किया जाता है वस्तुओं का। साथ ही साथ उपभोक्ता उस वस्तु को क्रय करता है और अपनी आवश्यकताएं पूरी करता है। देखिए, यदि किसी को भूख लगती है तो वह खाद्य सामग्री का क्रय करता है, किसी को प्यास लगती है तो वह पानी की बोतल खरीदने का कार्य करता है। तो इस प्रकार जो आवश्यकता होती है उस आवश्यकता को पूरी करने के लिए उत्पाद को खरीदा जाता है। उत्पाद अनेक उपयोगिताओं का समूह है। देखिए, जो उत्पाद होता है उसमें कई प्रकार की उपयोगिताएं होती है, जिसका क्रय उसकी कुछ आवश्यकताओं की संतुष्टि की क्षमता के कारण किया जाता है। और उसका क्रय क्यों किया जाता है? क्योंकि उसके द्वारा कुछ आवश्यकताओं की संतुष्टि की जाती है, वह लोगों की आवश्यकता की संतुष्टि करने का कार्य करती है। एक उत्पादक द्वारा कार का निर्माण किया जा रहा है, वह कार का उत्पादन करता है और उसका विक्रय करता है। तो देखिए, ग्राहक की क्या आवश्यकता संतुष्ट हो रही है। ग्राहक आसानी से इस साधन में बैठकर अपने परिवार के साथ यात्रा कर सकता है। ठीक है, तो देखिए यहां पर एक जो ग्राहक है उसको आसानी से सुविधा भी प्राप्त हो गई, यात्रा करने के लिए उसके पास साधन भी आ गया और समाज में उसका जो स्टेटस है वह भी ऊंचा हो जाता है, क्योंकि अब वह कार वाला है। तो इस प्रकार से एक जो उत्पाद होता है उसमें कई प्रकार की उपयोगिताएं होती है और इससे आवश्यकता की संतुष्टि होती है। एक क्रेता किसी वस्तु अथवा सेवा का क्रय इसलिए करता है क्योंकि यह उसके लिए उपयोगी है अथवा उसे यह कुछ लाभ पहुंचाता है। देखिए, जो क्रेता होता है वह किसी वस्तु या सेवा का क्रय क्यों करता है? क्योंकि इससे उसकी आवश्यकता पूरी होती है। आप बाजार जाकर कोई खाद्य सामग्री क्यों लाते हैं? क्योंकि उससे आपकी भूख शांत होती है। आप पेट्रोल पंप पर जाकर अपनी गाड़ी में पेट्रोल क्यों भरवाते हैं? क्योंकि इससे आपको गाड़ी चलाने में सहूलियत होती है, आपकी गाड़ी उससे चलती है। इसी प्रकार आप कोई भी वस्तु खरीदते हैं, आप अपने घर में फ्रिज ले, लेकर आए हैं, रेफ्रिजरेटर खरीद कर लाए हैं, क्यों लाए हैं? ताकि आपके यहाँ पर जो सब्जियां हैं, जो खाद्य सामग्री है, वह लंबे समय तक टिकी रहें। इसके लिए हम फ्रिज लाते हैं। हम एसी क्यों लगवाते हैं अपने घरों में खरीद कर लाकर? ताकि हमें गर्मी से छुटकारा मिले। तो हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किसी भी उत्पाद को, किसी भी सेवा का क्रय करते हैं, उसको काम में लेते हैं।
किसी उत्पाद के क्रय से ग्राहक को तीन प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। कार्यात्मक लाभ, देखिए पहला लाभ है कार्यात्मक, वह काम में आने वाली जो वस्तु होती है उसको अपने काम में लेता है तो इससे उसे कार्यात्मक लाभ प्राप्त होते हैं। मनोवैज्ञानिक लाभ, देखिए एक व्यक्ति को उत्पाद के खरीदने पर मनोवैज्ञानिक लाभ प्राप्त होता है, वह संतुष्ट हो जाता है कि उसकी आवश्यकता पूरी हो गई है। सामाजिक लाभ, कई वस्तुओं को क्रय करने पर एक व्यक्ति का, एक ग्राहक का समाज में स्टेटस बढ़ता है। मान लीजिए आप BMW कार खरीदते हैं तो इससे क्या होगा, समाज में जो आपके आस पड़ोस के लोग हैं उनमें आपका स्टेटस ऊपर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि BMW बहुत महंगी गाड़ियों में से है और बहुत लग्जरी गाड़ियों में आती है। तो एक आप इस प्रकार की लग्जरी जब गाड़ी खरीदेंगे तो उससे आपका स्टेटस बढ़ता है। तो इससे कार्यात्मक लाभ, एक व्यक्ति काम में लेता है उन्हें, मनोवैज्ञानिक लाभ, उसे संतुष्टि प्राप्त होती है, सामाजिक समाज में उसका स्टेटस, उसका रुतबा बढ़ता है। तो ये लाभ उसे उत्पाद के क्रय करने से प्राप्त होते हैं। उत्पादों का वर्गीकरण, देखिए उत्पादों को दो भागों में बांटा जाता है। एक तो होता है उपभोक्ता वस्तुएं, एक होता है औद्योगिक उत्पाद। देखिए उपभोक्ता उत्पाद भी इसे कहते हैं। उपभोक्ता वस्तुएं या उत्पाद ये क्या होते हैं? वे उत्पाद जिन्हें अंतिम उपभोक्ता अथवा उपयोगकर्ता अपनी निजी आवश्यकताओं एवं इच्छाओं की पूर्ति के लिए क्रय करता है, उपभोक्ता उत्पाद कहलाते हैं। देखिए ये वे उत्पाद होते हैं जिन्हें अंतिम उपभोक्ता या उपयोगकर्ता अपने उपयोग के लिए क्रय करता है। मैं बाजार जाता हूं, वहां से टूथपेस्ट लाता हूं, वहां से क्या लाता हूं? टूथपेस्ट लाता हूं। क्यों लाऊंगा? देखिए मैंने एक पैकेट लाया, क्यों लाऊंगा? कि मैं उसका उपयोग कर सकूं, मैं उसका उपयोग करके अपने दांतों को चमका सकूं। इसी प्रकार मैं कोई कपड़े बाजार से खरीद कर लाता हूं तो वह क्यों लाता हूं? अपने उपयोग में लेने के लिए, यानी मैं उसका क्या हो गया? उपयोग करता हो गया, उपभोग करता हो गया। तो उपभोक्ता वह होता है जो कि वस्तुओं और सेवाओं का उपयोग करे। इसी प्रकार उपभोक्ता उत्पाद वह होती हैं जिनका उपयोग एक व्यक्ति अपने उपयोग के लिए करता है। उदाहरण साबुन, देखिए व्यक्ति साबुन खरीदता है नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, टूथपेस्ट, पंखे आदि। इन वस्तुओं का उपयोग एक उपभोक्ता द्वारा अपने उपयोग के लिए किया जाता है, अपनी निजी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जाता है।
उपभोक्ता वस्तुओं को भी दो भागों में बांटा जाता है। देखिए, क्रय करने में श्रम के आधार पर बांटते हैं, साथ ही इसे टिकाऊपन के आधार पर भी बांटा जाता है। क्रय करने में श्रम के आधार पर सुविधा उत्पाद के रूप में बांटते हैं, क्रय उत्पाद के रूप में बांटते हैं, विशिष्ट उत्पाद के रूप में बांटते हैं। देखिए, सुविधा उत्पाद में हमें खरीदते वक्त बहुत कम समय लगाना होता है, बहुत कम श्रम करना होता है। क्रय उत्पाद को जब भी हम खरीदने जाते हैं तो हमें कई उत्पादों में से कुछ उत्पादों को चुनना होता है, कुछ मेहनत करनी होती है और विशिष्ट उत्पादों को खरीदते समय हमें अधिक समय भी लगाना होगा और अधिक श्रम भी लगाना पड़ता है। टिकाऊपन के आधार पर देखिए, कुछ वस्तुएं होती है गैर टिकाऊ, जिन्हें एक दो बार ही हम काम में लेते हैं या कुछ समय तक ही उन्हें काम में ले सकते हैं। इसी प्रकार टिकाऊ जो वस्तुएं होती है उन्हें लंबे समय तक काम में लिया जा सकता है। सेवाएं, देखिए इसके अंतर्गत सेवाएं भी सम्मिलित की जाती हैं। इन्हें विस्तार से देखते हैं। क्रय करने में श्रम के आधार पर पहला है सुविधा उत्पाद। देखिए, सुविधा उत्पाद आप यहाँ चित्र में भी देख सकते हैं कि आप कई चीजें ऐसी होती हैं जिन्हें अपने काम में लेने के लिए क्रय करते हैं, जैसे टूथपेस्ट हो गया, साबुन हो गया, दवाइयाँ हो गया, दूध हो गया। इनका उपयोग आप दैनिक जीवन में करते हैं और नियमित रूप से इनको खरीदते रहते हैं। वे उपभोक्ता वस्तुएं जिन्हें उपभोक्ता बार-बार खरीदता है, तुरंत खरीदता है तथा बिना अधिक समय एवं श्रम के खरीदता है, सुविधा उत्पाद कहलाती है। देखिए, ये वे उत्पाद होते हैं जिन्हें उपभोक्ता बार-बार खरीदता है। आप दूध बाजार से बार-बार खरीदते हैं, आप ब्रेड बाजार से बार-बार खरीदते हैं। इसी प्रकार दवाइयाँ आपको बार-बार लेनी पड़ती हैं और जो भी अन्य उत्पाद हैं जैसे टूथपेस्ट हो गया, चाय पत्ती हो गई, चीनी हो गई, ये ऐसे उत्पाद होते हैं जिन्हें एक उपभोक्ता बाजार से बार-बार खरीदता है। तो ये सुविधा उत्पाद में आते हैं। इन पर बहुत अधिक समय भी खर्च नहीं करना होता और न ही इन पर ज़्यादा श्रम लगाना होता है। इनको बाजार जाते हैं, तुरंत खरीद कर लेकर आ जाते हैं। आइसक्रीम, दवाइयाँ, समाचार पत्र, स्टेशनरी का सामान, टूथपेस्ट आदि इसके प्रमुख उदाहरण हैं। इन उत्पादों का प्रति इकाई मूल्य कम होता है तथा इन्हें थोड़ी मात्रा में खरीदा जाता है। देखिए, इन्हें बहुत अधिक मात्रा में नहीं खरीदा जाता, इन्हें थोड़ी-थोड़ी मात्रा में हम खरीदते हैं। साथ ही इनका प्रति इकाई मूल्य जो होता है वह बहुत कम होता है। एक व्यक्ति एक साबुन की टिकिया खरीद लेगा या ज़्यादा से ज़्यादा एक साथ एक साथ जो पांच साबुन आती हैं उनका पैकेट वह खरीद लेगा। तो इस प्रकार से कुछ सीमित मात्रा में ही वस्तुओं को खरीदा जाता है। आप दूध एक लीटर दो लीटर खरीद लेंगे या ज़्यादा आवश्यकता है, परिवार बड़ा है तो तीन लीटर चार लीटर खरीद लेंगे, लेकिन सीमित मात्रा में ही हम इन्हें क्रय करते हैं और बार-बार क्रय करते हैं।
क्रय योग्य वस्तुएं, देखिए क्रय योग्य उत्पाद वे होते हैं जिन पर उपभोक्ता को काफी समय लगाना पड़ता है। देखिए ये वे उत्पाद होते हैं जिनको खरीदने से पहले उपभोक्ता को इनकी गुणवत्ता के बारे में जानकारी प्राप्त करनी होती है, कीमत के बारे में जानकारी प्राप्त करनी होती है, इनको किस प्रकार से उपयोग में लिया जाएगा इसके बारे में वह जानकारी प्राप्त करता है और कई दुकानों पर, कई शोरूम पर जाकर वह इनके बारे में जानकारी प्राप्त करता है। मान लीजिए किसी उपभोक्ता को टीवी खरीदना है तो वह सीधा एक दुकान पर जाकर ही टीवी नहीं खरीद लेता, वह कई दुकानों पर जाता है, वह कहीं शोरूम जाता है और वहां पर जाकर अलग-अलग ब्रांड के कई सारे टीवियों को देखता है, कई सारे टेलीविज़न देखने का कार्य करता है और वह उसी उत्पाद को क्रय करता है जो कि उसकी आवश्यकता की पूर्ति कर रहा हो। इसके लिए वह काफ़ी सोच विचार कर ही निर्णय लेता है। क्रय योग्य उत्पाद वे उपभोक्ता वस्तुएं हैं जिनके क्रय के लिए क्रेता अंतिम निर्णय लेने से पहले कई दुकानों पर जाकर गुणवत्ता, मूल्य, बनावट, उपयुक्तता आदि की तुलना में काफी समय लगाता है। आप मोटरसाइकिल बाजार से खरीदने जाते हैं तो आप कई शोरूम पर जाते हैं, अलग-अलग कंपनी के शोरूम पर जाकर आप सभी प्रकार की मोटरसाइकिल देखते हैं और उनकी उपयुक्तता को जानते हैं, उनके बारे में जानकारी एकत्र करते हैं, उनके मूल्य के बारे में जानकारी एकत्र करते हैं, साथ ही साथ उनके माइलेज, वो कितना एवरेज देगी, इसके बारे में भी जानकारी प्राप्त करते हैं और तभी उसे खरीदने का निर्णय लेते हैं। जैसे कपड़े, देखिए आप कपड़े खरीदने जाते हैं तो भी आपको काफ़ी सोच विचार कर निर्णय लेना होता है। ये नहीं कि आप पहली दुकान पे गए, एक कपड़ा देखा पसंद आ गया। आप कई दुकानों पे जाते हैं, कई सारे कपड़े निकलवाते हैं, उनमें से अपनी पसंद का कपड़ा चुनते हैं। गहने, फर्नीचर, रेडियो, टेलीविज़न आदि ये इसके उदाहरण हैं जो कि उपभोक्ता क्रय करता है अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए, लेकिन इसके लिए उसे काफ़ी समय और श्रम लगाना पड़ता है। तीसरा है विशिष्ट उत्पाद। देखिए ये वे उत्पाद होते हैं जिनमें कुछ विशेष लक्षण होते हैं, उपभोक्ता इन्हें खरीदना चाहते हैं, इसके लिए उन्हें काफ़ी अधिक समय भी लगाना होता है और श्रम भी बहुत करना होता है। विशिष्ट उत्पाद वे उत्पाद होते हैं जिनके कुछ विशेष लक्षण होते हैं जिसके कारण इनको विशेष रूप से खरीदना चाहते हैं, इनके ब्रांड को अत्यधिक पसंद करते हैं तथा इनके क्रेता भी बड़ी संख्या में होते हैं। देखिए इनके ब्रांड को लोगों द्वारा अधिक पसंद किया जाता है, साथ ही साथ इनके क्रेता भी बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। ऐसे उत्पादों के क्रय में क्रेता भी अधिक समय एवं श्रम लगाने को तैयार रहते हैं। देखिए इनको खरीदने के लिए जो क्रेता होते हैं वो बहुत अधिक समय लगाने को तैयार रहते हैं।
दुर्लभ कलाकृति ऐसी वस्तुओं की मांग बेलोच होती है, अर्थात यदि मूल्य में वृद्धि भी होती है तो भी मांग घटती नहीं है। देखिए, इसका एक सबसे बड़ा उदाहरण है दुर्लभ कलाकृतियां। देखिए, इनको खरीदने के लिए उपभोक्ता बहुत अधिक कीमत भी देने को तैयार हो जाता है, क्योंकि वह इसे अपनी स्टेटस से देखकर खरीदता है। यदि वह समाज में अपने स्टेटस को अपने स्टेटस को ऊपर रखना चाहता है तो वह इस प्रकार की दुर्लभ कलाकृतियों को, महंगी वस्तुओं को, महंगे ब्रांड वाली वस्तुओं को खरीदना पसंद करता है। अभी हमने देखा था एक उदाहरण BMW car का। देखिए, BMW car किसी व्यक्ति द्वारा अपने स्टेटस को ऊंचा रखने के लिए भी खरीदी जाती है। वह अपने समाज में अपने स्तर को ऊंचा दिखाने के लिए इस प्रकार की महंगी लग्जरियस कारों को खरीदने का कार्य करता है ताकि उसका स्टेटस ऊपर दिखाई दे। और इनकी कीमत यदि बढ़ भी जाती है तो इनकी मांग पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता। इनकी मांग जितनी है अभी उतना ही रहेगी, चाहे इसकी कीमत को कितना ही क्यों न बढ़ा दिया जाए। है उत्पादों का टिकाऊपन। टिकाऊपन के आधार पर उपभोक्ता वस्तुओं को तीन वर्गों में विभक्त किया जा सकता है। एक होता है टिकाऊ, एक होती है गैर टिकाऊ और एक होती है सेवाएं। गैर टिकाऊ उत्पाद ऐसे उपभोक्ता उत्पाद जिनका उपयोग एक बार अथवा कुछ ही बार में हो जाता है, गैर टिकाऊ उत्पाद कहलाते हैं। देखिए, हम टूथपेस्ट खरीद कर लाते हैं, उसका जब तक पूरा उपयोग नहीं कर लेते तब तक उपयोग करते रहते हैं और अंत में उसे फेंक देते हैं। इसी प्रकार आप चाय की पत्ती खरीद कर लाते हैं, चाय की पत्ती को काम में लिया और फिर वह खत्म हो जाती है। तो ऐसे उत्पादों को गैर टिकाऊ उत्पाद कहा जाता है जिनको हम एक बार उपयोग में लेते हैं या कुछ बार ही उपयोग लेते हैं और फिर वे समाप्त हो जाती हैं, उन्हें फेंक देते हैं या वो खत्म हो जाती हैं, जैसे टूथपेस्ट, डिटर्जेंट आदि। ये गैर टिकाऊ उत्पादों में आते हैं। विपणन की दृष्टि से इन उत्पादों पर लाभ कम मिलता है, इन्हें अधिकाधिक स्थानों पर उपलब्ध कराया जाता है तथा इनका भारी विज्ञापन करना होता है। देखिए, विपणन की दृष्टि से उत्पादक को इन उत्पादों पर बहुत कम लाभ प्राप्त होता है और इन्हें उसे अधिकाधिक स्थानों तक उपभोक्ता के आसपास पहुंचाना पड़ता है। इस पर उसे बहुत अधिक पैसा खर्च भी करना होता है। साथ ही अपने उत्पाद की जानकारी उपभोक्ता को देने के लिए उसे विज्ञापन पर बहुत अधिक खर्च करना होता है। उसे अपने उत्पाद के बारे में सारी जानकारी उपभोक्ता को देकर उपभोक्ता को उस वस्तु को खरीदने के लिए अग्रसर करने के लिए बहुत अधिक धन खर्च करना पड़ता है। इसलिए ये जो गैर टिकाऊ वस्तुएं होती है ये कम लाभकारी होती है एक उत्पादक की दृष्टि से। टिकाऊ उत्पाद, देखिए ये वे मूर्त वस्तुएं होती हैं जो कि उपभोक्ता एक बार खरीदता है और लंबे समय तक काम में लेता है। हम हमारे घरों में वाहन खरीद कर लाते हैं, मैं मोटरसाइकिल खरीद कर लाया, अब वह काफ़ी सालों से मेरे पास है, यानी लंबे समय तक वह चल रही है। इसी प्रकार हम घड़ी खरीद कर लाते हैं, वह भी काफ़ी लंबे समय तक चलती है। हमारे घरों में हम फर्नीचर लाते हैं, कार लाते हैं, ये काफ़ी लंबे समय तक चलने वाले उत्पाद हैं, इन्हें टिकाऊ उत्पाद कहा जाता है। सभी मूर्त उपभोक्ता उत्पाद जिनको बार-बार उपयोग में लाया जा सकता है, टिकाऊ उत्पाद कहलाते हैं। रेफ्रिजरेटर, रेडियो, साइकिल, सिलाई मशीन एवं रसोई उपकरण इसके उदाहरण हैं। हम फ्रिज एक बार खरीदते हैं, काफ़ी लंबे समय तक उसका उपयोग करते रहते हैं। इसी प्रकार सिलाई मशीन है, साइकिल है, रसोई के उपकरण हैं, ये भी एक बार खरीदे जाते हैं, लंबे समय तक उपयोग में लिए जाते हैं, ये टिकाऊ उत्पाद कहलाते हैं। इन वस्तुओं का उपयोग लंबे समय तक किया जाता है, इन पर लाभ भी अधिक मिलता है तथा इनके विक्रेताओं को बिक्री में अधिक परिश्रम करना होता है तथा गारंटी एवं बिक्री के बाद की सेवाएं प्रदान करनी होती है। देखिए, इन पर लाभ भी अधिक मिलता है। एक उत्पादक को अपना एक उत्पाद बेचने पर बहुत अधिक लाभ होता है। यदि एक फ्रिज वाली कंपनी है, वह अपने 100 फ्रिज रोज के बेच रही है तो उन्हें बहुत अधिक फायदा होगा। लेकिन वहीं पर गैर टिकाऊ उत्पाद वाली कोई फर्म है, वह अपने टूथपेस्ट के 100 डिब्बे रोज बेच रही है तो उन्हें कम लाभ प्राप्त होता है। तो यहाँ पर अधिक लाभ प्राप्त होता है ऐसी वस्तुओं को बेचने पर उत्पादक को। लेकिन विक्रेताओं को इनकी बिक्री में अधिक मेहनत करनी होती है, क्योंकि कई सारी फर्मों के उत्पाद सामने होते हैं और उपभोक्ता को इन वस्तुओं को खरीदने के लिए प्रेरित करने में उन्हें बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ती है। गारंटी और बिक्री के बाद की सेवाएं भी उन्हें प्रदान करनी होती है। हम जब मोटरसाइकिल लेकर आते हैं तो सारी जानकारी लेते हैं कि इसकी कितनी फ्री सर्विस होगी, इसकी कितनी गारंटी होगी, तो इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेकर खरीदते हैं। तो इस प्रकार से उत्पादक को और विक्रेता को गारंटी देनी पड़ती है और बिक्री के बाद भी सेवाएं प्रदान करनी होती है ऐसी टिकाऊ वस्तुओं पर। तीसरा है सेवाएं। देखिए, अभी हमने बात की मूर्त वस्तुओं के बारे में, जो दिखाई देती हैं वे मूर्त वस्तुओं में आ गई, लेकिन जो दिखाई नहीं देती, देखिए सेवाएं दिखाई नहीं देती है, इसलिए इन्हें अमूर्त कहा जाता है। जो दिखाई न दे, दृश्य रूप में न हो, वह अमूर्त कहलाती हैं और इसके अंतर्गत सेवाओं को रखा जाता है। देखिए, घड़ी मरम्मत, अब घड़ी मरम्मत का कार्य सेवा के अंतर्गत आता है। इसी प्रकार डॉक्टर द्वारा इलाज करना, इंजीनियर द्वारा अपनी सेवाएं प्रदान करना, ये सभी कुछ सेवाओं के अंतर्गत आता है। सेवाएं अमूर्त होती है। सेवाओं से अभिप्राय उन क्रियाओं, लाभ अथवा संतुष्टि से है जिनकी बिक्री की जा रही है। जैसे ड्राई क्लीन करना, इसमें सेवा प्रदान की जा रही है। घड़ी मरम्मत करना, इसमें सेवा प्रदान की जा रही है। बाल काटना, डाक सेवाएं, डॉक्टर, आर्किटेक्ट एवं वकील की सेवाएं। यहाँ देखिए ये सारे सेवाएं प्रदान करने का कार्य करते हैं। ड्राई क्लीन करना, यह भी एक सेवा प्रदान करने का कार्य है। इसी प्रकार बाल काटना, डाक सेवाएं, डॉक्टर, आर्किटेक्ट, ये सारे कुछ सेवाएं प्रदान करने का कार्य करते हैं और इनसे सेवाएं जो होती हैं वे अमूर्त रूप में प्राप्त होती है एक उपभोक्ता को। औद्योगिक उत्पाद, औद्योगिक उत्पाद वे उत्पाद होते हैं जिनका अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए आगत के रूप में प्रयोग किया जाता है। देखिए, एक हमने बात की उपभोक्ता उत्पाद की, जिन्हें उपभोक्ता अपने उपयोग में लेने के लिए क्रय करते हैं। दूसरा हुआ औद्योगिक उत्पाद, इसमें वे उत्पाद शामिल किए जाते हैं जिनसे अन्य उत्पाद तैयार किए जाते हैं जो अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए काम में ली जाती हैं। कच्चा माल, इंजन, मशीन, औजार आदि इसमें सम्मिलित होते हैं। औद्योगिक उत्पाद दूसरी वस्तुओं के उत्पादन में प्रयोग के लिए गैर व्यक्तिगत एवं व्यावसायिक प्रयोग के लिए होते हैं। देखिए, ये जो औद्योगिक उत्पाद होते हैं ये दूसरी वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए गैर व्यक्तिगत और व्यावसायिक प्रयोग के काम में आते हैं। इनका व्यक्ति अपने उपयोग में काम में इनको नहीं लेता है, वह दूसरों के उपयोग के लिए अन्य वस्तुओं का निर्माण करने के लिए इनको काम में लेता है। औद्योगिक पदार्थ, देखिए इसे तीन भागों में बांटा जाता है, माल एवं पुर्जों के रूप में, पूंजीगत वस्तुएं, आपूर्ति एवं व्यावसायिक सेवाएं। माल एवं पुर्जे को दो भागों में बांटते हैं, कच्चा माल जिसमें कृषि उत्पाद आ जाता है और प्राकृतिक उत्पाद आ जाता है जो खनन के माध्यम से हमें प्राप्त होता है। विनिर्मित माल के अंतर्गत घटक वस्तुएं आ जाती है, घटक पुर्जे आ जाते हैं जो कि वस्तुओं के निर्माण में काम में आते हैं। पूंजीगत वस्तुओं में संयंत्र और उपकरण शामिल किए जाते हैं। आपूर्ति एवं व्यावसायिक सेवाएं के अंतर्गत रखरखाव एवं मरम्मत की वस्तुएं, परिचालन सहायक आपूर्ति की वस्तुएं सम्मिलित की जाती है। यह थे औद्योगिक पदार्थों का वर्गीकरण। अब इसे विस्तार से देख लेते हैं।
नंबर एक, माल एवं पुर्जे। देखिए, इनमें वे वस्तुएं सम्मिलित है जो पूरी तरह से विनिर्माताओं के उत्पादों के भाग बन जाते हैं, जिससे निर्माणकर्ता अपने नए उत्पाद तैयार करता है। जैसे कपास का उपयोग करके जो निर्माण करता है वह कपड़ा बनाता है, कपड़े का निर्माण करता है। ये वस्तुएं दो प्रकार की होती हैं, कच्चा माल, इनमें सम्मिलित वस्तुएं हैं। देखिए, इसके बारे में हमने अभी देखा था, इसमें दो प्रकार की वस्तुएं सम्मिलित होती हैं, एक कृषि उत्पाद और एक प्राकृतिक उत्पाद। रुई, गन्ना, तिलहन, ये कृषि उत्पादों में सम्मिलित किए जाते हैं तथा प्राकृतिक उत्पाद जैसे खनिज पदार्थ, कच्चा पेट्रोल, कच्चा लोहा, इनका प्रयोग करके भी नए-नए उत्पाद तैयार किए जाते हैं। खैर, निर्मित वस्तुएं एवं पुर्जे। देखिए, कई बार निर्माणकर्ता निर्मित वस्तुएं एवं पुर्जे भी काम में लेता है। ये अन्य जो फर्में हैं उनके द्वारा तैयार किए गए उत्पाद काम में लेकर अपने उत्पादों को तैयार करने का कार्य करते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं, घटक पदार्थ जैसे कांच, लोहा, घटक पुर्जे जैसे टायर, बिजली के बल्ब आदि। आपने कारें देखी होगी, मोटरसाइकिल देखी होगी, इनमें टायर लगे होते हैं। देखिए, टायर निर्मित करने वाली कंपनियां अलग होती है और कार निर्माण करने वाली कंपनियां अलग होती है। वे उनसे टायर लेती हैं और अपनी कारों में, अपनी मोटरसाइकिलों में उनका उपयोग करती हैं। इस प्रकार से ये निर्मित वस्तुएं एवं पुर्जे भी कई विनिर्माता फर्मों द्वारा क्रय किए जाते हैं और अपने उत्पाद तैयार किए जाते हैं। पूंजीगत वस्तुएं, ये वे वस्तुएं हैं जिनका प्रयोग तैयार माल के उत्पादन में किया जाता है। देखिए, कोई माल तैयार किया जा रहा है, उसको उत्पादन करने के लिए, उसका उत्पादन करने के लिए कई प्रकार की मशीनरी काम में ली जाती है। देखिए, मशीन को ऑपरेट करने के लिए कई जगह कंप्यूटर भी काम में लिए जाते हैं, तो ये कंप्यूटर भी पूंजीगत वस्तुओं के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। प्रतिस्थापित जैसे उत्तोलक, मुख्य कंप्यूटर, मेन कंप्यूटर जो कि मशीन को चलाने का कार्य करता है, उपकरण जैसे हाथ के औजार, व्यक्तिगत उपयोग के कंप्यूटर, फैक्स मशीन आदि, ये भी एक वस्तु को तैयार करने में काम में आते हैं। कई हाथ के औजार होते हैं, पाना हो गया, पेचकस हो गया, इस प्रकार के औजार एक फर्म में होते हैं जो कि पूंजीगत वस्तुओं के अंतर्गत आते हैं। आपूर्ति एवं व्यावसायिक सेवाएं, ये कम समय तक टिकने वाली वस्तुएं एवं सेवाएं होती है। देखिए, ये कम समय तक टिकने वाली वस्तुएं होती हैं और सेवाएं होती है जो तैयार वस्तुओं को विकसित करने अथवा उनके प्रबंधन में सहायक होती हैं, जो कि तैयार वस्तुओं को विकसित करने में सहायक होती हैं, उनका उत्पादन करने में सहायता प्रदान करने का काम करती हैं। रखरखाव एवं मरम्मत की वस्तुएं, जैसे रखरखाव करने के लिए और मरम्मत करने के लिए कई प्रकार की वस्तुएं काम में आती है। रंग रोगन, मशीनों पर आपने देखा होगा रंग रोगन किया जाता है, उत्पादों पर रंग रोगन करने का कार्य किया जाता है। आपको बाजार में कई प्रकार की कारें मिलेंगी और उनका कलर अलग-अलग होगा। इसी प्रकार जो वाहन आपको मिलते हैं उनका कलर भी अलग-अलग होगा। इन, इसमें रंग रोगन कीले सम्मिलित है। परिचालन आपूर्तियां जैसे स्नेहक, कंप्यूटर, स्टेशनरी, लिखने के लिए कागज आदि, ये भी काम में लिए जाते हैं। ये भी आपूर्ति एवं व्यावसायिक सेवाओं के अंतर्गत आते हैं, औद्योगिक पदार्थों में सम्मिलित किए जाते हैं। बच्चों, आज हमने उत्पाद के बारे में जाना, उत्पाद के दो अलग-अलग भागों के बारे में जाना, उपभोक्ता वस्तुओं के बारे में जाना, साथ ही औद्योगिक उत्पाद के बारे में जाना। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।